Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में Microsoft access दो हज़ार सोलह पर हम बात करेंगे कैलकुलेटेड फील्ड की कि कैलकुलेटेड फील्ड का कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करें Microsoft access दो हज़ार सात की, तो वहां पर आप क्रिएट पे जाकर के और क्वेरी डिजाइन पर जाकर के यहाँ से देख सकते हैं एक क्वेरी डिजाइन है, यहाँ से जाकर के आप क्वेरी बनाते थे, आपको याद होगा। लेकिन यहाँ पर एक फैसिलिटी ये दे दी गई है कि आप डायरेक्टली क्वेरी वहीं से बना सकते हो। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये आ, कुछ आइसोलेट किए गए पेशेंट्स की लिस्ट है और यहाँ पर पेशेंट आईडी आप देख सकते हैं, इसे मैंने ऑटो नंबर रखा है और ये पेशेंट का नेम है जिसे शॉर्ट टेक्स्ट रखा है। यहाँ पर रिजल्ट ऑफ पॉजिटिव, अगर पॉजिटिव आते हैं तो कितने दिन का आइसोलेशन करना होगा डेट ऑफ रिजल्ट से, यानी जिस दिन आपका रिजल्ट पॉजिटिव आता है उस डेट से कितने दिनों का आइसोलेशन करना होगा, उसके ऊपर मैंने ये फॉर्मूला लगाया है I if की मदद से। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये फॉर्मूला किस तरह से मैंने लगाया है। ये यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे ये फॉर्मूला यहीं पे हमने यूज कर लिया है, यानी कि डिजाइन व्यू में ही हमने इस फॉर्मूले का यूज किया है और डायरेक्टली क्वेरी हमने वहीं से बना दी है। इस तरह की चीज पहले नहीं हुआ करती थी, यानी कि अगर बात करें पिछले वर्जन्स की तो उसमें ऐसी फैसिलिटी हमें नहीं मिलती थी, हम डायरेक्टली क्वेरी नहीं बना सकते थे, हमें क्वेरी डिजाइन में ही जाकर के क्वेरी बनानी होती थी। तो ये देख सकते हैं फॉर्मूला हमने लगाया है I if, और यहाँ पर अगर रिजल्ट पॉजिटिव है, यानी कि रिजल्ट क्या है, पॉजिटिव है यानी यस है, तो जिस डेट पर रिजल्ट आएगा उस डेट से बारह दिन का आपको आइसोलेशन करना है। अगर रिजल्ट नेगेटिव आती है तो आपको सिर्फ तीन दिनों का आइसोलेशन करना है, उसके बाद आप फ्री हो जाएंगे, ठीक है, कोविड पेशेंट नहीं है आप। तो कुछ इस तरह का सॉफ्टवेयर ये क्रिएट किया गया है। तो आइए इसको देखते हैं कि ये कैसे काम करेगा। ये फॉर्मूला आप यूज करेंगे I if और रिजल्ट is positive. देखिए यहाँ पर रिजल्ट is positive एक फील्ड हमने डाली है, इसी को हमने लिया है, ठीक है, और is equal to yes किया है। यहाँ पे हमने शॉर्ट टेक्स्ट रखा है इसका डेटा टाइप, और if result yes आता है इसका तो जो डेट ऑफ रिजल्ट है, यानी जिस डेट पर रिजल्ट आएगा उससे बारह दिनों का आइसोलेशन आपको करना है, यानी प्लस ट्वेल्व लिखा है हमने, ठीक है। और डेट ऑफ रिजल्ट अगर रिजल्ट नेगेटिव आता है तो हमें कितने दिनों का आइसोलेशन करना होगा, सिर्फ तीन दिनों का। तो ये हमने लगा दिया है और यहाँ से बस इस पर क्लिक करना है आपको और यहाँ से ओके करना है, यस करना है, तो ये इस तरह से आ जाएगा। अब अगर मान लीजिए कोई और भी पेशेंट आता है, जैसे मान लीजिए एक पेशेंट मैं ले लेता हूँ, यहाँ पर अगर रिजल्ट क्या आए, नेगेटिव आए, नो, अगर मैं नो यहाँ कर देता हूँ, नो कर दिया हमने। अब यहाँ पे हमें वो डेट डालनी है जिस डेट पे रिजल्ट आया है, ठीक है। मान लीजिए पच्चीस तारीख को रिजल्ट आया नो का, तो यहाँ पे सिर्फ आपको अट्ठाईस तक आइसोलेशन में रहना है, उसके बाद आपकी छुट्टी, ठीक है। इसी तरह से एक फील्ड और देख लेते हैं, यहाँ पे एक फील्ड यहाँ पे आ, आ, ले लेते हैं, कोई नाम है पेशेंट का, और यहाँ पर अगर यस में आता है रिजल्ट, यस यानी पॉजिटिव है, तो कितनों दिनों का आपको आइसोलेशन करना होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सत्रह तारीख से है, और यहाँ पर आपको सत्रह तारीख से काउंट कीजिए, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, उनतीस तारीख तक, यानी कुल मिलाकर के बारह दिनों का आइसोलेशन करना है। इस तरह से ये कर सकते हैं। अगर आइसोलेशन की पीरियड आप बढ़ाना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, पहले इसको सेव कर देता हूँ। यहाँ से आना है डिजाइन व्यू में, डिजाइन व्यू में आ गए। यहाँ पर जो प्लस ट्वेल्व कर किया है आपने, अगर घटाना चाहते हैं तो यहाँ पे कर दीजिए, जैसे जितना भी घटाना चाहते हो, अगर टेन डेज का ही आइसोलेशन रखना चाहते हैं तो यहाँ टेन कर दीजिए। अब ये टेन डेज के हिसाब से कैलकुलेट होकर आएगा। ये देखिए यहाँ से एक से लेके दस के बीच, ग्यारह के बीच में सिर्फ दस दिन होते हैं, ये देख सकते हैं। छह से लेके सोलह के बीच में दस दिन, तीन से लेके छह के बीच में, ये चूंकि तीन दिनों वाला क्राइटेरिया है। अब ये तीन दिनों वाला क्राइटेरिया कैसे चेंज करेंगे, यहाँ पर जाएंगे और ये जो प्लस थ्री लिखा है ना, इसको हम हटा देंगे, ठीक है। सिर्फ एक दिनों का आइसोलेशन करना है। यहाँ पे देखिए चेंज करके भी मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे ओके किया हमने और यहाँ से यस कर दिया इसको, तो ये देख सकते हैं सिर्फ यहाँ पे एक दिनों का ही आइसोलेशन करना है, ठीक है। अगर नेगेटिव आती है रिजल्ट तो यहाँ पे देखिए नो है, तो कितने दिनों का आइसोलेशन है, तीन, तीन तारीख को ही आप रिजल्ट आया और चार तक आप आइसोलेशन में रहेंगे, यानी तीन को रिजल्ट आया और चार एक दिन आइसोलेशन में रहना है, उसके बाद छुट्टी। तो ये इस तरीके से हम इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आगे चल करके इसमें हम फॉर्म भी क्रिएट कर सकते हैं, फॉर्म क्रिएट करके और रिलेशनशिप क्रिएट करा करके एक बड़ा सॉफ्टवेयर भी क्रिएट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये बात आपके समझ में आ गई होगी। वीडियो पसंद आया तो शेयर कर सकते हैं। Thank you for watching this video.